सब्सक्राइब करिए टेटी राहूल जी चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो से नौटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले हलो दोस्तो मेरा नाम है राहूल और आज मैं इस फैन की अन्बॉक्सिंग करने वाला हूँ जो प्राइड कमपनी का है और जो एसी से चलता है डिरेक्ट इसमें ना कोई आपका डॉक्टर की जूरत है और नहीं किसी भी चीज़ की जो इसको चलाए इसमें सिर्फ आपको 220 वोल्ड AC देना है जैसा कि इसके बॉक्स में लिखा है 220-240 वोल्ड तक चलता है 50-60 हर्ट का है 0.18 एम्स का है और यह फैन बहुत ही अच्छा है बहुत ही अच्छा वर्क करता है और ना देर करते हुए इसको हम ओपन कर लेते हैं और देखते हैं इसके इंदे क्या है तो यह है फैन से कंप्यूटर के फैन की कॉपी है बट यह इसमें एक ही खासियत है कि यह AC से चलता है और बाक्स हमें कुछ भी एक्ट्रा आइटम नहीं दिया हुआ है और यह इसकी कोड है जो 220 वोल्ड में लगेगी डियरेक्ट और यह प्राइट कंपनी का है एक्सल फैन है यह 220 वोल्ड से चलता है बहुत ही अच्छा है मेरे पास पहले भी था यह फैन बहुत बढ़िया बहुत साल तक चला और यह अभी मैंने नया लिया है तो मैंने गा इसकी अन्वाक्सिंग कर दूँ आपको है और इसमें आपको कुछ भी लगाने जरूत नहीं है आप इसको अपने किचन में लगा सकते हैं वाश्रूम में लगा सकते हैं जो करमी भर जाती है किचन में और वाश्रूम में उसको बाहर करता रहे गा यह बहुत तेज नहीं चलता है कि जैसे बड़े बड़े अगजा तो आश्यास जैसा नहीं है लेकिन work आच्छा करता है इसको आप अपने घर में यूज कर सकते हैं कई जगाम लगा सकते हैं टौिलेट में किचन में यह जहां भी आपको लगे कि थोड़ी सी गर्मी भर जाती है वहां पे इसे यूज कर सकते हैं किसी computer की किसी काम में आप यू यो लगा सकते हैं जहां पर भी जादा व्वगैरा गरम उतों सर्क्रिट जादा गरम उता कंप्यूटरstep सर्ड वर्क ना हो रहा है तो इसको आप लगा सकते हैं या उनसे तेज काम करता है जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत ли स्पीड है बहुत ही क्वाल्टे वी अछहार बिल्ड कॉ bermơn की उपर की जो चैचीज वह पूरी मैटल की बनी है एलुमुनियम की और फैन जो है वो प्लास्टिक का है अंदर इसमें कॉपर कॉइल होती है और एक-ड्रॉम होता है iron and aluminium का जो घूमता है और coil में जब power जाती है तो वो magnet बनाती है और ये घूमता है और जो computer fan होता उसमें transistor लगा होता है, coil लगा होता है तो वो power को fluctuate करता है change करता रहता है तो वो magnet के work पर करता है इसके अंदर magnet नहीं होता है तो ये अच्छी quality का है वीडियो में लास्टे तक बने रहने के आपका धन्यवाद